नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel पे। दोस्तों आज क्लास नंबर है एट। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनकी परीक्षा यानी कि सेशन 2021 और 22 के सेशन में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में आने वाले हैं उससे संबंधित आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाले हैं। और ये सारे क्वेश्चन पिछले साल में कई बार रिपीट हो चुके हैं, वही सारे मैं क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड करने वाला हूँ, जिससे हो सकता है कुछ ना कुछ क्वेश्चन इस बार जरूर रिपीट होंगे और आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा, एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। तो ये वीडियो सभी छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप चाहे चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों खासकर ये बात है, हम इस चैनल के माध्यम से सभी क्लास के छात्रों के, चाहे वो बी ए फर्स्ट ईयर हो, चाहे सेकेंड ईयर हो, चाहे थर्ड ईयर हो, सभी के बारे में हम बात करेंगे, सभी के क्वेश्चन पेपर हम प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। बस शर्त है ऐसा कि आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। फिलहाल आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है बीए के जितने भी हिंदी के छात्र हैं उनके लिए खासकर इंपॉर्टेंट है, अन्य के लिए भी है, अन्य भी देखें और वीडियो के लास्ट में कमेंट करें कि उनको कौन से यूनिवर्सिटी या फिर कौन से क्वेश्चन का पेपर का मॉडल पेपर चाहिए, कौन से कोर्स का, ठीक है, या फिर कौन से सब्जेक्ट का। तो चलिए बिना देरी के बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA Hindi क्वेश्चन पेपर के बारे में और उसका आंसर भी हम आप लोगों को बताएंगे। एक एक क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसका आंसर बताएंगे और टॉप लेवल के क्वेश्चन होने वाले हैं। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बेस पे हैं, जहां पर ऑब्जेक्टिव बेस का सिस्टम चल रहा है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ये सारे क्वेश्चन जो है वो जायसी के ऊपर बेस्ड है, यानी कि उन्हीं के ऊपर आधार है। इस अगर ये सारे क्वेश्चन जो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले, अगर आप लोग सही से क्वेश्चन और आंसर समझेंगे तो आपके चार से पाँच नंबर क्लियर हो जाएंगे। ओके, बढ़ते पहले क्वेश्चन की ओर। लिखा कि जायसी के गुरु कौन थे? ऑप्शन एक मिल जाएगा कबीरदास, खुसरो, सी नंबर मोहिउद्दीन और डी नंबर उस्मान। तो जायसी जी के गुरु जो थे, जिन छात्रों को राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल मैं तो बताऊंगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, लेकिन आप लोग गेस करिए और कमेंट सेक्शन में भर दीजिए कि कौन सा होगा। ठीक है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन करिए और शेयर भी करिए वीडियो को। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जायसी के गुरु ठीक है मोहिउद्दीन थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। क्या हो जाएगा right answer? C number, Mohiuddin थे। आप लोग टिक कर लीजिएगा। ठीक है, अगर स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हैं या फिर नोट डाउन करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग जरूर करिए। ठीक है, मोहिउद्दीन, ठीक है, मोहिउद्दीन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जायसी कहाँ के रहने वाले थे? ठीक है, इनका पूरा नाम आप सभी को मालूम ही होगा, मलिक मोहम्मद जायसी जी। ठीक है, आगे आप लोग को जानने को मिलेगा भी जायसी कहाँ के रहने वाले थे। इनका ठीक है ऑप्शन मिल जाएगा जमशेदपुर, बी नंबर जहांगीरपुर और सी नंबर जायस और डी नंबर में से कोई नहीं। तो दोस्तों जायसी जी थे वो जो रहने वाले थे वो जायस के थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, ठीक है, और आपकी जानकारी के लिए ये भी हम बता दें, हिंदी में दो सब्जेक्ट होते हैं। सॉरी, हिंदी के दो सब्जेक्ट का मतलब ये, मैंने कहने का मतलब ये है कि हिंदी जो होता है, हिंदी सब्जेक्ट जो होता है उसमें दो पेपर होते हैं, एक हिंदी फर्स्ट और एक हिंदी सेकेंड। तो ये जो सारे क्वेश्चन हैं वो हिंदी फर्स्ट पेपर के लिए इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि जायसी जी फर्स्ट पेपर में आते हैं और बहुत सारे जो कवि हैं जैसे कि वो सॉरी जयशंकर प्रसाद जी और बहुत सारे जो हैं उनका नाम नहीं लूँगा, आगे वाले वीडियो में खुद ही बताऊँगा, प्रताप नारायण मिश्र और भी बहुत सारे हैं, वो आते हैं सेकेंड पेपर में। ठीक है, जायसी, कबीर, तुलसी, रहीम, भूषण इत्यादि जो कवि हैं वो फर्स्ट पेपर में आते हैं। तो जायसी जी की बात हो रही है, यानी कि फर्स्ट पेपर है आप सभी का। राइट आंसर आप सभी को मालूम होगा कि इससे नंबर जायस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जायसी भक्ति काल के किस शाखा के प्रमुख कवि थे? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है और आया भी पिछले कई सालों में। अगर मॉडल क्वेश्चन पेपर आप उठा के देखेंगे तो आपको जरूर इस क्वेश्चन का आंसर और क्वेश्चन मिलेगा आप लोगों को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नंबर एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रेमा सही, रामा सही, ज्ञान सही और लास्ट ऑप्शन है कृष्णा सही। तो जायसी जी भक्ति काल के प्रेमाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि थे, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आखिरी कलाम किसकी रचना है? नंबर एक रहीम, कबीर, खुसरो, जायसी। तो आखिरी कलाम बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। आखिरी कलाम वो जायसी जी की रचना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जायसी का प्रिय अलंकार कौन है? बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है और आया भी पिछले सालों में, दो तीन साल पहले भी आया और लगभग इस साल को छोड़ के इस बार आप सभी प्रमोट हो गए, इससे पहले भी प्रमोट हुए, उसके अगले साल आया हुआ था क्वेश्चन। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो है जायसी का जो प्रिय अलंकार है वो है उत्प्रेक्षा, इसलिए राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे option number C. Okay, click करिए आप लोग सी पे। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि द्विवेदी युग के निबंधकार हैं। ये थोड़ा क्वेश्चन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, ये थोड़ा गलती से टाइप हो गया था, ये था आप सभी के जो फर्स्ट पेपर सेकेंड पेपर का, इसलिए क्वेश्चन इसमें आ गया, थोड़ा गलती से टाइप हो गया था, तो इसको हम छोड़ते हैं, इसको इसके बारे में हम जो है बात करेंगे सेकेंड पेपर में, फर्स्ट पेपर में नहीं। ओके, अगला क्वेश्चन है कि जायस का पूर्व नाम क्या था? ओके, जायस का पूर्व नाम क्या था? नंबर एक है Abhay, B number Nishan, C number Pawan और डी नंबर उगदान। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। जायफ का जो पूर्व नाम था, जो कि जायफी जी जहाँ के रहने वाले थे, उसका नाम था जायस, और जायस का पूर्व नाम था उगदान, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर उगदान। ध्यान पे रखिएगा, टिक करेंगे डी पे। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जायसी के किस ग्रंथ में सात चौपाई के बाद एक दोहा है? जायसी के किस ग्रंथ में सात चौपाई के बाद एक दोहा है? नंबर एक पद्मावत, अकरावट, होलीनामा, आखिरी कलाम। तो ये सभी जो हैं कृति या फिर आप सभी कह सकते हैं जो रचना है वो श्री जायसी जी की ही है ये सारी, लेकिन इनमें से जिसमें सात चौपाई के बाद एक दोहा है, वो है पद्मावत में है, ठीक है, पद्मावत में राइट आंसर क्लिक करेंगे। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए ये भी हम बता दें, कुछ क्वेश्चन टाइप करने में या कुछ मुझे बोलने में अगर मिस हो जाए तो उसे आप लोग समझ लीजिएगा, क्योंकि जो भी मैं बोलूँगा वो लगभग लगभग मैं ये हंड्रेड परसेंट के साथ नहीं कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट सही होगा, कुछ बोलने में मिस भी हो सकता है, तो आप उसे मत समझिएगा कि सर को जानकारी नहीं, जानकारी है बट बोलने में वो कहीं मिस्टेक हो जाती है कभी कभार, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नाइन नंबर क्वेश्चन है कि पद्मावत में राघव चेतन किसका प्रतीक है? नंबर एक ठग, शैतान, बहुरुपिया, माया। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है। पद्मावत में राघव चेतन जो प्रतीक है वो है शैतान का, ठीक है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा बी नंबर। ओके, बढ़ेंगे अब हम अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि क्वेश्चन शेर शाह के अतिरिक्त जायसी ने किस शासक की प्रशंसा की थी? बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है। लिखा है कि बाबर, ऑप्शन है बाबर, अकबर, जहांगीर, हुमायूं। तो टेन नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बाबर। शेर शाह सूरी के अतिरिक्त जायसी ने जो बाबर शासक है उनकी प्रशंसा की थी, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा B A number, sorry A number Babur. Okay, हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, यानी कि इलेवन नंबर, जायसी की की कौन सी कृत में ईश्वर भक्त के प्रति प्रेम निवेदन है? दोस्तों यहाँ पर टाइप करने में थोड़ा मिस हुआ है। जायसी की किस कृत में, ठीक है, किस कृत में, ठीक है, या कौन सी कृत में ईश्वर की भक्त के प्रति प्रेम निवेदन है? ऑप्शन एक न हो जाएगा कह कहरानामा, मसलनामा और पद्मावत, अखरावट, ठीक है, अखरावट। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मस, ठीक है, मसलनामा में ईश्वर की भक्ति के प्रति प्रेम की निवेदना की गई है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा बी नंबर। टिक करिए बी पे। ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि चित्ररेखा किसकी रचना है? हुमायूं, उस्मान, जायसी, खुसरो। तो राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि इस वीडियो में हम बात करेंगे श्री जायसी जी के बारे में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर जायसी। ध्यान में रखिएगा चित्रा चित्ररेखा किसकी रचना आपके एग्जाम में आ जाए तो ध्यान में रखिएगा कि ना या हुमायूं की है, ना उस्मान की है, ना खुसरो की है, ना रहीम की है, ना तुलसी की है, ठीक है, और ना ही और अदर कवि की है। ये जो रचना है वो श्री जायसी जी की, इसलिए राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। क्लिक करिए आप लोग सी पे। ओके, सी पे बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहता है कि यानी कि तेरह नंबर, पद्मावत में पद्मावती किसका प्रतीक है? प्रतीक है पद्मावत में, ठीक है, पद्मावती किसका प्रतीक है? नंबर एक है परमात्मा का, बी नंबर है भक्त का, सी नंबर है आत्मा का और डी नंबर है शरीर का। तो राइट आंसर हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का, वो हो जाएगा परमात्मा का, ठीक है, इसलिए राइट आंसर पे क्लिक करेंगे हम ए नंबर पे। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि फोर्टीन यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि नागमती और रत्न सेन किस कृत के पात्र हैं? नंबर एक पद्मावत, अखरावट, चित्ररेखा और कन्हवावत, ठीक है। तो चौदह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा पद्मावत, ठीक है। नागमती और रत्न सेन जो है वो पद्मावत कृत के पात्र हैं, इसलिए राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे ए नंबर पे, ठीक है। क्लिक करिए आप लोग ए पे।
राइट आंसर ए। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि जायसी किस जात के थे? बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है कि मुसलमान, ब्राह्मण, दर्जी, दुनिया। तो आप सभी को मालूम है कि जायसी जी जो है वो मुसलमान जात के हैं, इसलिए का राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ए नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन कहता है कि नागमती वियोग खंड किस कृति के अनुपम विधि हैं? अखरावट, चित्ररेखा, मसला नाम, मसलानामा और डी नंबर है पद्मावत। तो नागमती वियोग खंड जो है कृति की अनुपम विधि है वो है ऑप्शन नंबर सोलह का राइट आंसर हो जाएगा पद्मावत का, इसलिए राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे डी नंबर पे। चलिए क्लिक करते हैं पद्मावत पे, ठीक है। नागमती वियोग खंड जो है वो कृति, ठीक है, अनुपम विधि है पद्मावत की, ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि जायसी की किस कृति में शेरशाह का उल्लेख किया गया है? पद्मावत, अकरावत, चित्ररेखा, कन्वावत। तो जायसी जी के कौन सी कृति में शेरशाह का उल्लेख किया गया है? उस कृति का नाम या फिर उस रचना का जो नाम है वो है पद्मावत। राइट आंसर पे क्लिक करेंगे हम, ठीक है, ए नंबर पे। ओके, चलिए क्लिक करिए आप लोग ए नंबर पे। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि अठारह नंबर क्वेश्चन है कि जायसी की क्रूरता को देखकर कौन हंसा था? बाबर, व्यापारी, ब्राह्मण, शेरशाह। तो जायसी की जी की जो क्रूरता को देखकर हंसा था उस, उस उनका नाम था शेरशाह जी, यानी कि शेरशाह जी ने, शेर, शेरशाह ने इनके जो क्रूरता को देखकर हंसा था या फिर हंसे थे, उनका नाम है Sher Shah. D number right answer. अगला क्वेश्चन है कि जे मुख देखा ते हंसा, सुना तो आए आंसू पंक्ति किसकी है? यहाँ पर टो की जगह दोस्तों तो होना चाहिए, ठीक है, गलती से टाइप हो गया, मिस टाइप। तो नंबर एक है ऑप्शन की खुसरो, जायसी, उस्मान, शेख नबी। जे मुख देखा ते हंसा, सुन तो आए आंसू पंक्ति है श्री जायसी जी की। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्लिक करिए आप लोग। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पद्मावत में, ठीक है, सिंघल किसका प्रतीक है? पद्मावत में सिंघल किसका प्रतीक है? तो ऑप्शन मिल जाएगा आस्था, हृदय, हीरा, चांदी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हृदय। ध्यान में रखिएगा, ये भी बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम में कई बार ये भी आया है, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली आज की इस वीडियो में मैंने जायसी जी से संबंधित पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे, जो कि बहुत आप सभी को कम लगेंगे, क्योंकि आने वाले दिनों में हम पूरे और भी क्वेश्चन इनके बारे में बात करेंगे और आप सभी को क्वेश्चन आंसर दोनों प्रोवाइड करेंगे। बस ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जो हैं हमारे इस चैनल से, यानी कि इस वीडियो से जो मैं प्रोवाइड करता हूँ उसे जुड़ें, तो जिससे आप लोगों को सभी छात्रों को लाभ मिले। तो आने वाले दिनों में और भी क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, ज़्यादा मैं आप लोग के माइंड पे बोर्ड नहीं लादना चाह रहा हूँ। तो आप लोग धीरे धीरे थोड़े थोड़े क्वेश्चन पढ़िए और समझिए और उसका आंसर कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए उसको हल करिए और अपनी सफलता पूरी करिए। तो डेली बाय डेली भी हम क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कोई क्वेश्चन है, कोई कमेंट है तो बेशक कमेंट करके पूछिए, उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और भी नई अपडेट के साथ या फिर नई वीडियो के साथ। जो भी क्लास आगे की है उसे अटेंड आप लोग जरूर करिए। किस क्वेश्चन यानी कि किस सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए वो भी कमेंट करते रहिए आप लोग, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।